नमस्कार दोस्तों, मौसम ताज़ा समाचार में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। और मौसम विभाग को लेकर अभी अभी इस वक्त की सबसे बड़ी खबर, चक्रवाती तूफान की वजह से अगले 48 घंटे किसान भाइयों के लिए बेहद ही खास रहने वाले हैं। कई राज्यों में गरज चमक के साथ भारी बारिश का अलर्ट और कई राज्यों में ओले गिरने के संकेत भी मौसम विभाग के द्वारा जताए गए हैं। कौन कौन से राज्यों में भारी बारिश होगी, कहां पर हल्की ओलावृष्टि होगी तथा कहां पर तेज धूप और हिमस्खलन होगा, मौसम विभाग के द्वारा नई लिस्ट जारी कर दी है। साथियों, देश का एकमात्र चैनल है जिस पर मौसम से जुड़ी बिल्कुल लेटेस्ट और सटीक जानकारी आप तक अपडेट की जाती है। फिलहाल दोस्तों, कई राज्यों में अंधकार सा छाया है और सर्दी दोबारा से आ गई है। वहीं साथियों, पहाड़ी राज्यों में हल्की बारिश के साथ ओलावृष्टि होने के संकेत भी मौसम विभाग के द्वारा जताए गए हैं। अब साथियों, आपको बता दें, अभी फरवरी का महीना खत्म भी नहीं हुआ है कि देश के कई इलाकों में तो लोगों को गर्मी का एहसास होने लगा है। दिन में तेज धूप निकलने के कारण लोगों को गर्मी का अनुभव होने लगा है। आलम यह है कि कई जगहों पर तापमान का जो पारा है 40 डिग्री के पास पहुंचने के करीब है। महाराष्ट्र, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश के कई इलाकों में तो अभी से गर्मी लोगों को परेशान करने लगी है और यहाँ के कई इलाकों में तापमान 35 से उनतालीस डिग्री के बीच बना हुआ है। आईएमडी के मुताबिक अगले चार से पाँच दिनों में इन इलाकों में, यानी कि महाराष्ट्र, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, इन इलाकों में दोस्तों न्यूनतम तापमान सामान्य से चार पाँच डिग्री ज़्यादा रहने के आसार हैं। वहीं साथियों बता दें, पिछले कुछ दिनों से दिल्ली एनसीआर में भी न्यूनतम और अधिकतम तापमान में लगातार बढ़ोतरी दर्ज की जा रही है और यहाँ भी दोस्तों दिन के समय लोगों को ठीक ठाक गर्मी का एहसास होने लगा है। हालांकि रात के समय तापमान में थोड़ी गिरावट दर्ज की जा रही है। दोस्तों आज भी गिलगिट, मुजफ्फराबाद, जम्मू कश्मीर, लद्दाख, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड के कई हिस्सों में हल्की बर्फबारी और बारिश के आसार बने हुए हैं। मौसम विभाग के मुताबिक नॉर्थ ईस्ट के राज्यों अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, नागालैंड और मणिपुर के कई इलाकों में आज और कल तेज बारिश हो सकती है। निजी मौसम पूर्वानुमान एजेंसी स्काईमेट वेदर रिपोर्ट के मुताबिक राजस्थान और गुजरात में दिन के तापमान में दो से तीन डिग्री की कमी आ सकती है। हालांकि मध्य भारत के कई हिस्सों में दिन और रात का तापमान सामान्य से ऊपर रहने के आसार हैं, जबकि जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और अरुणाचल प्रदेश कुछ जगहों पर हल्की बर्फबारी और बारिश हो सकती है। इसके साथ असम, मेघालय और सिक्किम में हल्की बारिश की संभावना बनी हुई है। बाकी राज्यों में अभी पाँच दिनों तक मौसम साफ रहने वाला है, लेकिन उत्तर प्रदेश में दोस्तों कई इलाकों में भयंकर अंधकार सा छाने लगा है, दोबारा से कोहरा आ गया है, जिससे तापमान में गिरावट हुई है। मौसम से जुड़ी सभी राज्यों की जानकारी के लिए चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें तथा आप वीडियो कहां से देख रहे हैं बताएं।